सुशांत सिंह राजपूत को सपोर्ट कर रहे गणेश, जो कि सुशांत सिंह राजपूत के कोरियोग्राफर रह चुके थे, ऐसे में उन्होंने बहुत बड़ी बात बताई है कि आखिरकार 14 जून को क्या हुआ था। उन्होंने ये कहा है कि सुशांत सिंह राजपूत बड़े सक्षम थे और वो बहुत ही ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह करते थे। ऐसे में सिर्फ एक दो लोग मिलके उन्हें नहीं मार सकते। ऐसे में उन्होंने ये कहा कि सुशांत सिंह राजपूत के जो फ्रेंड कहे जा रहे हैं sandip singh, उनके साथ में काम करने वाले एक पर्सन है जो कि गणेश के बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। ऐसे में उन्होंने गणेश को ये इन्फॉर्मेशन दी है कि सुशांत सिंह राजपूत के घर पे 13 तारीख को Party हुई थी और ऐसे में 5 से 6 लोग आए थे। जी हाँ दोस्तों, 5 से 6 लोग आए थे और उसके बाद में ये तक उन्होंने कहा कि दिशा सेलियन वाली जो बात थी, दिशा सेलियन का जो इन्फॉर्मेशन थी वो सुशांत सिंह राजपूत को पता थी और वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सब के, इन सब के बारे में बताने वाले थे और इसी वजह से सुशांत सिंह राजपूत को मार दिया गया या फिर रास्ते से हटा दिया गया, ये कहा जा रहा है गणेश के द्वारा। और ऐसे में यहाँ पे अब बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के ये आ रही है कि जब से जो गणेश जी है, जो उन्होंने ये भी कहा था कि सुशांत सिंह राजपूत कभी आत्महत्या नहीं कर सकते, क्योंकि वो हमेशा ये कहते थे कि किसी भी पर्सन को कभी भी अपनी जान नहीं लेनी चाहिए। और ऐसे में एक बार जब गणेश जी जो कि कोरियोग्राफर हैं, उन्होंने खुद ने आत्महत्या करने के बारे में सोची थी या फिर उसके बाद उनके दिमाग के अंदर ऐसे नेगेटिव थॉट्स आ रहे थे जो, जो कि बिल्कुल ठीक नहीं थे किसी भी एक पर्सन के लिए या फिर गणेश जी के लिए। ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत ने उन्हें बहुत ही ज़्यादा समझाया था। लगभग शाम से 6 बजे से लेके रात के 12 बजे तक उन्हें समझाया था, मतलब एक पॉजिटिव वे वाली पॉजिटिव थिंकिंग उनके अंदर भरी थी, यानी कि वो ये कहना चाह रहे थे गणेश जी के सुशांत सिंह राजपूत कभी भी आत्महत्या नहीं कर सकते क्योंकि वो लोगों को जीने की राह देते थे, एक पॉजिटिव वे देते हैं, देते थे। ये जब इंटरव्यू उन्होंने दिया था और ये दावा किया था कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ में जो कुछ हुआ वो गलत हुआ, उनके पास में सब जो जो लोग आए थे उस Party के अंदर उन सभी के नाम भी पता है, वो cbi को भी बताएंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ कि अब यहाँ पे उनको मारने के लिए उनके घर पे रात को 1:30 बजे से 2 बजे के बीच में 6 से 7 लोग आते हैं, हाथ में सरिया होता है, उनको मतलब बहुत गाली गलौज करते हैं, उनको मारने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि जो उन्होंने मुंबई पुलिस को फ़ोन किया, लेकिन मुंबई पुलिस पूरे 2 घंटे तक नहीं आई। जी हाँ दोस्तों, उन्हें कोई भी प्रोटेक्शन नहीं दिया गया, पुलिस भी नहीं आई। ऐसे में उन्होंने ये कहा कि उनका जो गेट है, जो मेन दरवाज़ा उनका, वो क्या लोहे का है, ठीक है, जिससे कि आर पार देख सकते हो। और हाथों के अंदर सरिये थे, मास्क लगाए हुए थे 6 से 7 लोगों ने। उन्होंने धमकियाँ दी थी कि सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ की लड़ाई आप मत लड़िए, या फिर मतलब उनको डराने की पूरी कोशिश की गई। ऐसे में क्या जो कोई भी सुशांत सिंह राजपूत का सपोर्ट करेगा उनको इसी तक से डराया जाएगा ताकि वो चुपचाप बैठ जाएं और सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ की लड़ाई उसको छोड़ दें और सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ ना मिले और जो हत्यारे हैं वो खुलेआम घूमते रहें। अब ये जो मुद्दा है ये एकदम बहुत ही बड़ा मुद्दा बन चुका है। सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ हर हाल में मिलेगा, लेकिन यहाँ पे गणेश उनको जान से मारने की धमकी दी गई। उनके आपने देख ही लिया होगा, उन्होंने कह दिया है कि उन्होंने मुंबई पुलिस को फ़ोन किया था लेकिन दो घंटे तक पुलिस नहीं आई। और उसके बाद में मैंने आपको कल भी बताया था कि किस तरह से ankit acharya उनको भी जान से मारने की धमकियाँ दी जा रही हैं, लेकिन ये दोनों लगातार सुशांत सिंह राजपूत को सपोर्ट कर रहे हैं और इन्होंने ये तक कहा है कि भले ही इनको मरना पड़े लेकिन ये सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ दे के ही मानेंगे और हर हाल में वो cbi को भी बयान देंगे, फिर चाहे कुछ भी हो जाए। उन्होंने ये कहा है कि सुशांत सिंह राजपूत के घर पे जो Party हुई थी उस Party के अंदर कौन-कौन पर्सन थे, उनके परफेक्ट नाम उनके पास हैं, एकदम वैलिड ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन उनके पास। सो गाइस ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी कि जिस तरह से ankit acharya सामने आए थे उनको भी मारने की धमकी दी गई और अब जो गणेश जी हैं वो भी सुशांत सिंह राजपूत को सपोर्ट कर रहे हैं। ऐसे में उनको भी डरने की पूरी से पूरी कोशिश की जा रही है ताकि सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ की लड़ाई को वो छोड़ दें और आरोपी हैं वो बच के रह जाएँ। हालांकि अब ये बात रिपब्लिक नेटवर्क पर आ चुकी है और इसके थ्रू पूरे देश को भी पता लग चुका है। गणेश जी ने ये कहा है कि अब अगर अब मुझे कुछ भी होता है या फिर मैं गायब हो जाता हूँ तो फिर उसके पीछे वजह कौन होगी ये सभी को पता लग जाएगा और वही वजह, वही पर्सन वजह होंगे उनके गायब होने के। हालांकि सुशांत सिंह राजपूत जो भी सपोर्ट करे उनको डराया तो जा रहा है, लेकिन इनके जो सच्चे दोस्त यही हैं और इन्हें सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ देने को लेकर कोई भी नहीं रोक सकता। cbi को भी ये अपने बयान देंगे और हत्यारे हैं वो भी बहुत जल्द से जल्द सलाखों के पीछे होंगे। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो की अपडेट भी मिल जाए।